साथियों, आप सब कैसे हो? उम्मीद है आप जहां भी होंगे रब्बे काबा की अमान में होंगे। आज इस वीडियो में दोबारा एक्टिव हुए हौथी, लेबनान से भाग रहा नेतन्याहू, ईरान जंग के लिए तैयार, इन खबरों समेत इजराइल, फिलिस्तीन, लेबनान से कई सारी खबरों पर बात करेंगे, तो बने रहे हमारे साथ आखिर तक। आप देख रहे हैं SD24, मैं यूसरा परवीन। इजरायलियों का दावा है कि 2000 साल पहले वे फिलिस्तीन में रहते थे, इसलिए फिलिस्तीन उनका हुआ। इस बात पर भक्त अंधभक्त तालियां तालियां बजाते हैं क्योंकि फिलिस्तीन मुसलमानों से छीना जा रहा है। हालांकि यह दावा करने वालों में एक भी कुत्ता फिलिस्तीन की ज़मीन पर पैदा नहीं हुआ। इजराइल के जितने भी जहरीले, मक्कार, डकैत, मंत्री संतरी है, सारे भगोड़ों की औलादें हैं जो जर्मनी से भागकर दुनिया में बिखरे पड़े थे, फिर यहाँ वहाँ पैदा हुआ और फिलिस्तीन की ज़मीन पर जमा हुए। इजराइल का राष्ट्रपति इसाक हेरजॉग आयरलैंड में पैदा हुआ और उसके माँ बाप ईस्टर्न यूरोप में पैदा हुए थे। इसके दादा जर्मनी से भागकर आए थे। बेंजामिन नेतन्याहू पोलैंड में पैदा हुआ है और इजराइल में जहां वो रहता है वो मकान फिलिस्तीनी डॉक्टर का हड़पा हुआ है। नेतन्याहू के पुरखे भी जर्मनी से जले और हिटलर से हिटे हुए और यूरोप अमेरिका से पिटे हुए हैं। इजराइल का रक्षा मंत्री योआव गलांट भी पोलैंड की ही पैदाइश है। इसके माँ बाप जर्मनी से पोलैंड भागकर आए और शरणार्थी के तौर पर वहीं बस गए। इजराइल का जहरीला finance minister Bezalel Smotrich Ukraine में पैदा हुआ है। इसके माँ बाप जर्मनी से भागकर यूक्रेन में शरणार्थी के तौर पर बसे हुए थे। इजराइल का सबसे बड़ा सपोला national security minister Itamar Ben Gvir Iraq में पैदा हुआ। जर्मनी से भागकर इसके माँ बाप इराक में शरणार्थी के तौर पर बसे हुए थे। इजराइल का फॉरेन मिनिस्टर एली कोहेन को इसके शरणार्थी जर्मन माँ बाप ने मोरक्को में पैदा किया। हिटलर के हॉलोकॉस्ट के बाद इसके पुरखे भी भागकर आए थे। इजराइल के अपोजिशन लीडर जो नेतन्याहू का सबसे बड़ा आलोचक है, ये सर्बिया में पैदा हुआ। इसके माँ बाप सर्बिया के ही थे। ये जर्मनी से भागकर नहीं आया था, शायद इसीलिए दस फीसद इंसानियत इसमें बची हुई है। इजराइल का former defence minister Benny Gantz, जो आज वॉर कैबिनेट के मेंबर है, इसे इसके माँ बाप ने हंगरी में पैदा किया, जो रोमानिया से हंगरी में आकर बसे हुए थे।
यूनाइटेड नेशंस में जो इजराइल का रिप्रेजेंटेटिव है, ये भी इजराइल की पैदाइश नहीं है। इसे इसके माँ बाप ने रोमानिया में पैदा किया, जो जर्मनी से भागकर रोमानिया में शरणार्थी के तौर पर बसे थे। इजरायली डिप्लोमेट मार्क रिगेव ऑस्ट्रेलिया में पैदा हुआ। इसके भी माँ बाप जर्मनी से भागे और ऑस्ट्रेलिया में बसे थे। इनके पुरखों को यूरोप अमेरिका से भगा दिया गया था। ब्रिटेन में जो इजरायली एम्बेसडर त्सिपी होटोवेली है, ये जॉर्जिया में पैदा हुई है। इसके माँ बाप भी जॉर्जिया में पैदा हुए थे, लेकिन इसके दादा जर्मनी से भागकर जॉर्जन औरत से शादी कर यहीं बस गए थे। द क्रेडल ने इन सभी की जन्म कुंडली जारी की है। आपको बता दें कि सारी दुनिया से पीटे पिटाए और सारी दुनिया में जगह जगह शरणार्थी के तौर पर रहे जायोनियों ने अब फिलिस्तीन की ज़मीनों पर कब्जा कर अपना मुल्क बनाया और 2000 साल पहले गॉड से गिफ्ट मिली ज़मीन बता रहे हैं। 1945 में इन्हें गॉड ने हिटलर नाम का एक गिफ्ट दिया था, वे भूल गए और जल्द ही एक गिफ्ट और फिलिस्तीन से मिलने वाला है। तो ये थी दुनिया भर से दुत्कारे जायोनियों की औकात। अब बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। साथियों, आज की तारीख में आपका एक रुपया एक हज़ार के बराबर है। SD24 News को 15 अक्टूबर से 18 नवंबर तक मिला हुआ फाइनेंशियल सपोर्ट और यूट्यूब के सभी सोर्सेज से जमा इमदाद गजा इमरजेंसी रिलीफ के लिए यूएनआरडब्ल्यूए में जमा की जाएगी। सलाह अहमद मजुमदार, कादरी मोटर्स, मंसूर उल हसन, खुर्शीद अहमद शेख, मोहम्मद उमर, मोहम्मद आसिम शफ़ी, उमर मोहम्मद खान, ऐनुल हक और हमेशा से सपोर्ट करने वाले मोमिन खान साहब समेत उन सभी मान्यवरों का शुक्रिया जिन्होंने छोटे बड़े अमाउंट से सपोर्ट किया। जान बची और लाखों पाए, खैर से कुत्ते घर को आए। इसी कहावत के तर्ज पर IDF गोलानी रिजर्व सैनिकों ने लेबनान छोड़ने के बाद जश्न मना रहे हैं, क्योंकि ये बलि के कुत्ते थे जो बच गए, ये जंग में जाना ही नहीं चाहते थे, लेकिन इन्हें जबरन भेजा जा रहा है, जिनमें से आधे मर रहे हैं, आधे अपाहिज हो रहे हैं। एक्सियोस रिपोर्ट के मुताबिक इजराइल आज लेबनान में युद्ध रोकने पर संजीदगी से चर्चा करेगा। आज नेतन्याहू कई मंत्रियों, सैन्य और खुफिया प्रमुखों के साथ बैठक करेगा, जिसमें लेबनान में युद्ध के संभावित कूटनीतिक समाधानों पर चर्चा की जाएगी। मतलब जैसे गजा में हारा, वैसे ही लेबनान में भी हारा। नेतू एक तीर से तीन निशाने लगाने की फिराक में है, क्योंकि एक साथ लेबनान, गजा और ईरान से नहीं लड़ सकता।
להמריא בימנית, לא לעבור דרך
16.
IDF की 146वें डिवीजन के पीछे हटने के बाद अट्ठानवेवां डिवीजन भी अब सदर्न लेबनान से पीछे हट रहा है, जिससे लेबनान में सिर्फ दो डिवीजन एक्टिव रह गए हैं। IDF के हा मापाट्स रिजर्व डिवीजन ने पिछले हफ्ते वेस्टर्न इलाके में पीछे हटने के बाद ऑपरेशन बंद कर दिया था।
है। ऐश पैराट्रूपर डिवीजन अब ईस्टर्न इलाके से पीछे हट रहा है, क्योंकि उसे कैफर किला, ओडेसेह, मारकाबा और हौला में भारी नुकसान उठाना पड़ा है। गौरतलब हो कि लेबनान में जमीनी युद्ध शुरू करने के बाद से सैकड़ों IDF के सैनिक मुर्दार हो गए हैं और हजारों अपाहिज पड़े हैं। इसीलिए इजराइल के रक्षा मंत्री ने मीडिया में दिए इंटरव्यू में कहा कि वे सैनिकों और टैंक्स की किल्लत से जूझ रहे हैं। दूसरी तरफ न हिजबुल्लाह रुक रहा है न हमास, हर दिन 150 को टपकाना जारी है।
अल्लाहु अकबर, الموت أمريكا، الموت لإسرائيل, اللعنة على اليهود، النصر لبيك يا لبيك.
आपको बता दें कि यमन के हौथी भी एक्टिव हो गए हैं। इसका मतलब ये नहीं कि यमन इनएक्टिव था। इजराइल और उसके चाटुकार लाल समुंदर के रास्ते जहाज नहीं भेज रहे थे। अब पिछले तीन दिनों में दो जहाज़ों को हॉलीवुड स्टाइल में उड़ाया गया। उधर इजराइल ईरान पर हमले की तैयारी में लगा हुआ है, तो दूसरी तरफ ईरान ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली है। ईरान ने हाइपरसोनिक मिसाइल फतह का एक फुटेज जारी किया। फतह इतना खतरनाक है कि इजराइल तक पहुंचने में इसे सिर्फ 400 सेकंड लगेंगे। सूत्रों की माने तो ईरान इस बार किसी बड़े हमले की फिराक में है। जिस तरह ईरान ने अपने चार कमांडरों को ऑर्डर दिए हैं कि हर जगह एक हज़ार मिसाइल एक्टिव मोड पर रखे। उधर ईरान परमाणु के करीब है, इससे इजरायली सैनिक और नेतन्याहू की बेचैनी और बढ़ गई है। उधर अमेरिका भी अब सुस्त नजर आ रहा है जब से रूस ने खुलकर ईरान का समर्थन किया है। अगर आपको लगता है कि S D twenty four news को फाइनेंशियल सपोर्ट करना चाहिए क्योंकि हमारा चैनल मोनेटाइज नहीं है, तो स्क्रीन पर दिखाई दे रहे बार कोड को स्कैन कीजिए और एक मैसेज भी ज़रूर लिखें। मुसलमान हो तो नबियों वाले लहजे में सवाल करे और दुआ करे कि फ़िलिस्तीन में अमन कायम हो जाए और नरसंहार रुक जाए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में ख़ास खबरों के साथ। तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह। आप देख रहे हैं सोशल डेमोक्रेटिक न्यूज़ S D twenty four.